हमारा पैसेज गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम सी सेट के परिच्छेद नंबर टू देखेंगे। जो व्यक्ति इस हिचकिचाहट में रहता है कि दो चीज़ों में से किसे पहले करे, वह दोनों में से कोई भी नहीं करेगा। जो व्यक्ति संकल्प करता है लेकिन लेकिन उसकी काट में किसी मित्र द्वारा दिए गए सुझाव पहले सुझाव पर ही अपने संकल्प को बदल देता है, जो कभी एक राय कभी दूसरी राय के बीच आगा पीछा करता रहता है और एक योजना से दूसरी योजना तक रुख बदलता रहता है, वह किसी भी चीज़ को कभी पूरा नहीं कर सकता। ज़्यादा से ज़्यादा वह बस ठहरा रहेगा और संभवतः सभी चीज़ों में पीछे हटता जाएगा। जो व्यक्ति पहले विवेकपूर्वक परामर्श करता है, फिर दृढ़ संकल्प करता है और कमज़ोर मनोवृत्ति को भयभीत करने वाली तुच्छ कठिनाइयों से निर्भीक बने रहकर अटल दृढ़ता से अपने उद्देश्यों को पूरा करता है, केवल वही व्यक्ति किसी भी दिशा में उत्कर्ष की ओर आगे बढ़ सकता है। इस परिच्छेद के आधार पर हमें क्वेश्चन दिया गया है, जिस क्वेश्चन का हम देखेंगे कि हमारा कौन सा ऑप्शन सही है। तो हमारा इस परिच्छेद से निकलने वाला मूल भाव क्या है? हमें पहले विवेकपूर्वक, ये हमारा ऑप्शन है, हमें पहले विवेकपूर्वक परामर्श करना चाहिए, फिर दृढ़ संकल्प करना चाहिए। हमें मित्रों के सुझाव को नकार देना चाहिए और बिना बदले अपनी राय पर कायम रहना चाहिए। सी हमारा ऑप्शन है, हमें विचारों में सदैव उदार होना चाहिए। डी में हमें सदैव कृत संकल्प पर उपलब्धि अभिमुख होना चाहिए। तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा कि हमें पहले विवेकपूर्वक, हमारा ए ऑप्शन क्या है, करेक्ट होगा कि हमें पहले विवेकपूर्वक परामर्श करना चाहिए, फिर उसके बाद से क्या करना चाहिए, हमें पहले ए ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, हमें पहले विवेकपूर्वक परामर्श करना चाहिए और फिर दृढ़ संकल्प करना चाहिए। अब हम यहाँ देखते हैं, इसके बारे में फिर से देख लेंगे कि हमारा इसका आंसर क्या होगा। ये ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा और इसके बारे में हम देखते हैं किसी भी सफल व्यक्ति के लिए यह अनिवार्य होता है कि वह कोई भी निर्णय या दृढ़ संकल्प करने से पहले संबंधित पक्ष के सभी पहलुओं पर विवेकपूर्वक परामर्श करे तथा किसी भी कठिन परिस्थिति में सकारात्मक रूप से अटल रहे। इसके विपरीत जो व्यक्ति हमेशा असमंजस में रहता है या किसी के कुछ भी कहने भर से अपना निर्णय बदल देता है, वह जीवन में कुछ भी नहीं कर पाता। अतः इस परिच्छेद का मूल भाव यही है कि हमें विकल्प ए के अनुसार पहले विवेकपूर्वक परामर्श करना चाहिए, फिर दृढ़ संकल्प करना चाहिए। इसमें यही हमें बताया है किसी भी चीज़ के बारे में अगर हम दो चीज़ कर रहे हैं और दोनों में हमारे विचार आगा पीछा हो रहे हैं या हम अपने किसी दोस्त के विचारों में आके दोस्त के दोस्त के कहने पे हम अपना एक डिसीजन चेंज करके दूसरे डिसीजन पे जाते आते रहते हैं, तो हम कभी भी असमंजस में ही रह जाएंगे और हम कभी भी कुछ नहीं कर पाएंगे।
तो इसलिए हमें अपने निर्णय पे क्या करना चाहिए, पहले हमें विवेकपूर्वक परामर्श करना चाहिए कि हमें क्या करना है, उसके बाद दृढ़ संकल्प करना चाहिए और हमें एक ही चीज़ पे कॉन्स्टेंट दिमाग लगा देना चाहिए। जैसे कि किसी एग्ज़ाम्स के भी बारे में ये देख सकते हैं कि अगर हमें मेडिकल साइंस की तैयारी करनी है और एक हमें इंजीनियरिंग लाइन की तैयारी करनी है तो हम मेडिकल में बायो पढ़ेंगे, बायो से रिलेटेड पढ़ेंगे और इसमें हम मैथ से रिलेटेड इंजीनियरिंग में पढ़ेंगे। तो हमारा अगर हम दोनों तरफ ध्यान देंगे तो हम किसी में भी कुछ नहीं कर पाएंगे। अगर हम एक में अच्छे से ध्यान दें तो हम उसमें अच्छा से कुछ भी कर पाएंगे। इसमें यही दिखाया है। तो ये हमारा csat का पैसेज था जिसमें कि हमें ये बता रहा है कि हमें पहले विवेकपूर्वक परामर्श करना चाहिए और फिर दृढ़ संकल्प करके उसी काम में जुट जाना चाहिए, तो हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं। हमें अपने विचारों में आगा पीछा नहीं होना चाहिए। Thank you so much.